स्वागत है दोस्तों आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज का ये वीडियो दोस्तों जेकबर्ट के दोस्तों Class 10 के सभी विद्यार्थी के लिए दोस्तों very very most important video होने वाला है, ठीक है। दोस्तों आज की इस वीडियो में दोस्तों हम लोग जो है, ठीक है, आज की इस वीडियो में जो आपका 27 मार्च को दोस्तों जो भी विद्यार्थी मैट्रिक बोर्ड परीक्षा 2023 को 27 मार्च को दोस्तों विज्ञान यानी कि Science ka Paper देने वाले हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। आज की इस वीडियो में दोस्तों हम लोग जो है उन्नीस VVI इंपोर्टेंट सब्जेक्टिव प्रश्नों को सॉल्व करने वाले हैं, जो दोस्तों आपके विज्ञान के 27 मार्च के Science के पेपर में दोस्तों डायरेक्ट आपको बोर्ड एग्जाम में देखने को मिलने वाला है। इसलिए दोस्तों वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ जितना भी दोस्तों group member, WhatsApp group, Telegram group, उनको जरूर से जरूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज का ये शानदार वीडियो को स्टार्ट करते वीडियो को अंत तक देखिए। और अगर दोस्तों चैनल पर पहले बार आए, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर प्रेस कर लीजिएगा। दोस्तों आज का ये वीडियो दोस्तों 27 मार्च के विज्ञान के पेपर के लिए, ठीक है, सबसे ज्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट वीडियो होने वाला है। तो चलिए बिना देर करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों सबसे पहले दोस्तों सेक्शन से, ठीक है, सेक्शन से में दोस्तों आपको पता है जिस तरह से मैथ में दोस्तों 7 गो प्रश्न पूछा था और 5 गो आप दोस्तों शानदार तरीका से उत्तर देकर आते हैं, ठीक है। इसी प्रकार से दोस्तों सेक्शन से Science में भी इसी प्रकार से करना, ठीक है। देखिए पहला प्रश्न का था दोस्तों, एक कूलम आवेश की रचना करने वाले इलेक्ट्रॉन की संख्या परिकलित कीजिए। एक कूलम आवेश की रचना करने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या परिकलित कीजिए। तो चलिए इसको देखते हैं। माना क्या मानते हैं कि एन इलेक्ट्रॉन एक कूलम आवेश की रचना करता। एक फॉर्मूला होता है दोस्तों, Q बराबर होता है एन ई। Q होता है दोस्तों ये आपका आवेश, आवेश को दर्शाता है। ये दोस्तों N जो है ये नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन को दर्शाता है। तो हम लोग कह सकते हैं इसलिए एक इलेक्ट्रॉन का जो आवेश होगा क्या होता है, एक इलेक्ट्रॉन पर कितना चार्ज होता है, तो एक इलेक्ट्रॉन पर 1.6 point six into ten to the power minus ninety coulomb charge होता है, ठीक है। तो एन से बना आवेश क्या होता है, फॉर्मूला होता है ए क्यू बराबर एन ई, इसलिए तो क्यू बराबर एन ई हम लोग लिख सकते हैं। तो क्या क्या कर सकते हैं, तो यहाँ पर दोस्तों हम लोग जो एन बराबर क्या कर सकते हैं, एन बराबर दोस्तों हम लोग जो है क्यू बटे ई लिख सकते हैं, ठीक है, क्यू बटे ई। क्यू क्या है दोस्तों, क्यू हमारे पास एक है, एक कूलम आवेश की रचना बोला है, एक लिख लिए। एक इलेक्ट्रॉन पर कितना आवेश होता है, one point six into ten to the power minus ninety coulomb होता है, और ये एक कूलम था, कूलम से कूलम कट गया। अब दोस्तों यहाँ पर क्या बोलता है, 1.6 है, पॉइंट को हटाइए तो ऊपर दोस्तों जीरो दे दीजिएगा, तो ये आता है 10, नीचे आ गया दोस्तों सोलह पॉइंट सोलह गुना दोस्तों दस का पावर दोस्तों ये माइनस उन्नीस हो गया, ठीक है, उन्नीस, ठीक है। अब क्या करना, इसको काट लगाइए, कैसे काटेगा सर जी, इस ये दोस्तों ऊपर छोटा है नीचे बड़ा है, तो क्या करेंगे, तो 10 को दोस्तों और 10 गुना जो आपका 19 जो पावर है ये क्या करेंगे, यहाँ पर एक इसको जीरो लेके और 10 को पावर 18 बना लेंगे, ठीक है। और नीचे दोस्तों आपका 16 का 16 हो जाएगा, इसको काट लगाएगा तो दोस्तों six point two five into दस का पावर दोस्तों अठारह निकल कर आ जाएगा, ठीक है। इसलिए दोस्तों हम लोग कह सकते हैं कि अतः six point two five into दस का पावर अठारह एक इलेक्ट्रो कूलम एक कूलम आवेश की रचना करता है, इलेक्ट्रॉन एक कूलम आवेश की रचना करता है। इस प्रकार से ये उत्तर हो गया, ठीक है। चलिए 2 नंबर को हम लोग सोल्व करते हैं। जो लाइक नहीं किया दोस्तों तो वीडियो को लाइक करना चाहिए, ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
कि हम वाहनों में उत्तल दर्पण को उत्तल दर्पण को पार्श्व दर्पण के रूप में वरीयता देते हैं, क्यों? आखिर उत्तल दर्पण के द्वारा हम लोग वाहन के पार्श्व दृश्य यानी कि वाहन में जो साइड मिरर होता है उसके माध्यम से पार्श्व दृश्य को कैसे देख पाते हैं, बताना है। देखिए हम वाहनों में उत्तल दर्पण को पार्श्व दृश्य दर्पण से रूप में वरीयता देते हैं क्योंकि ये सदैव सीधा एवं आभासी प्रतिबिंब बनाता है। उत्तल दर्पण दोस्तों सीधा एवं आभासी प्रतिबिंब बनाता है, जिसके कारण क्या होता है, यह का यह वस्तु को दोस्तों काफी छोटा प्रतिबिंब बनाता है, जिसके कारण क्या होता है जो ड्राइवर होते हैं दोस्तों कार का, बाइक का, या कुछ भी चीज का, ठीक है, यह क्या कर पाते हैं तो पास दृश्य में देखते हैं, जो मान के चलिए बाइक है, इसका पास दृश्य, ये दो ऐनक है दोस्तों, ये देखते हैं कि ये जो ऐनक है यानी कि ये जो आपका दर्पण है इसमें कितने गाड़ी है, कितने दूरी पर है, और दोस्तों ये पूरा दम यानी कि पीछे का ये पूरा कवर कर लेता है एरिया को, ठीक है, ऐनक में यानी कि दर्पण में पूरा पीछे का दृष्टि को ये कर लेता है। इसी कारण दोस्तों हम लोग जो है उत्तल दर्पण को वरीयता देते हैं पीछे का दर्पण को, यानी पीछे का जो है प्रतिबिंब को देखने के लिए, जिसके कारण क्या होता है इनके दृष्टि क्षेत्र बहुत ही अधिक होता है, जिससे ड्राइवर अपने पीछे की वस्तु है क्या कहता है पीछे का बहुत बड़े क्षेत्र को देखने में क्या करता है, समर्थ होता है। इस प्रकार से उत्तर हो गया। चलिए तीन नंबर क्या कहता है, तीन नंबर कहता है दोस्तों कि विस्थापन अभिक्रिया किसे कहता है, एक उदाहरण है, ठीक है। तो विस्थापन अभिक्रिया दोस्तों उस रासायनिक अभिक्रिया को कहते हैं जहां एक तत्व दूसरे तत्व को तत्वों को उसके यौगिक के विलयन से विस्थापित कर खुद उसका स्थान ले लेता है। उदाहरण के लिए दोस्तों Z N O, Z N C U S O four, जैसे दोस्तों जेड एन दोस्तों ये आपका एस ओ फोर के साथ अभिक्रिया कर लेगा तो बना लेता है जेड एन, ठीक है, कहाँ गया ऊपर लिखिए sir, Z N S O four बना लेता है, और दोस्तों आपका प्लस में सी ओ को अलग कर देता, कॉपर को अलग कर लेता है। तो इस प्रकार से हम लोग कह सकते हैं कि विस्थापन अभिक्रिया में क्या होता है, तो जो अभिकारक है दोस्तों ये एक अभिकारक यानी एक पदार्थ से अभिक्रिया करके दूसरे पदार्थ को यानी कि अलग कर देता है, एक को लात मार देता है, इसी को हम लोग विस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। और नेक्स्ट बढ़ते हैं प्रश्न संख्या चार नंबर की ओर, ठीक है। चलिए दोस्तों चार नंबर कहता है दोस्तों कि आसवित जल विद्युत का चालक क्यों नहीं होता है जबकि वर्षा चालक होता विद्युत का, ठीक है। तो आपको बताना जो शुद्ध जल है दोस्तों ये विद्युत का चालक नहीं होता। देखिए जैसे लिखा आसवित जल जो है दोस्तों विद्युत का चालक नहीं होता क्योंकि यह एक सहसंयोजी यौगिक है जिसका आयनीकरण नहीं होता। आयनीकरण कहने का मतलब इसमें कोई भी आयन नहीं होता, ठीक है। आयनों की अनुपस्थिति ही आश्रित जल को विद्युत का कुचालक बना देता है। अनुपस्थित अगर उपस्थित रहता तो ये भी विद्युत का सुचालक होता है। जैसे कि दोस्तों लोग कहते हैं कि वर्षा के जो जल में अनेक अम्लीय गैस होते हैं जैसे कि सी ओ टू, एस ओ टू अशुद्धीय के रूप में घुली होती है। इन गैसों का घोल दोस्तों पानी में आयनीकृत जल प्रदान करता है, जिसके कारण जो, जो वार्षिक जो जलता जल होता है, ठीक है, वर्षा वाला जल होता है, वो दोस्तों विद्युत का सुचालक होता है और उसमें दोस्तों करंट ज्यादा मात्रा में पास होता है, ठीक है। चलिए अब दोस्तों नेक्स्ट बढ़ते हैं पांच नंबर की ओर, ठीक है। क्या कहता है कि हमारे आमाशय में अम्ल की क्या भूमिका आपको बताना है। देखिए हमारे आमाशय में दोस्तों अम्ल की बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका है। पहला देखें तो आमाशय में पाए जाने वाले एंजाइम भोजन का पाचन अम्लीय माध्यम से करता है, ठीक है। आमाशय में अम्ल भोजन को अम्लीय बनाता है ताकि जठर रस में पाए जाने वाले एंजाइम उसे पचा सके, ठीक है। दूसरा क्या होगा कि भोजन के साथ बहुत से रोगाणु भी आ जाते हैं, तो जो, जो क्या करते हैं कि अम्ल के प्रभाव से ये मर जाते हैं। अमाशय में पाए जाने वाले जो एंजाइम दोस्तों ये भोजन को अम्लीय जो माध्यम, अम्लीय माध्यम से क्या करता है, ये आपका जो पचाता है और अम्लीय में भोजन के अम्लीय को अम्लीय कहते हैं, अम्ल में अम्ल भोजन को अम्लीय बनाता है, ताकि जो, जो तो दोस्तों जो आपका जठर रस होता है ये क्या करता है, जठर में से पाए जाने वाले एंजाइम से उसे पचा सके। और दोस्तों भोजन के साथ ये जो रोगाणु जो जाते हैं हमारे पेट में उसको अम्ल जो क्या करता है मार देता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट दोस्तों ये आपका छह नंबर क्या कहता है कि प्रतिवर्ती क्रिया और टहलने में क्या अंतर है। प्रतिवर्ती क्रिया दोस्तों एक, एक, एक प्रकार का ऐसा क्रिया है जो, जो दोस्तों आपको झटका लगेगा ये तुरंत आप वहां से हटा। मान के चलिए कहीं पर भी दोस्तों मान के चलिए कोई चीज या पूरा गर्म है, ठीक है, गर्म मान के चलिए चाय है, चाय आपका दोस्तों ये कप जो है ये पूरा गर्म है, ठीक है, कप आपका पूरा गर्म है और इसमें दोस्तों अगर आपका जो त्वचा है उंगली है टच हो जाता है तो क्या ये आप सटे रहते देते हैं? नहीं सर, ये तुरंत हटा लेते हैं। कैसे हटा लेते हैं इसमें दोस्तों इसको हम लोग कहते हैं प्रतिवर्ती क्रिया। जैसे कि दोस्तों एक और उदाहरण देख लीजिए, ठीक है, एक और उदाहरण क्या हो जाएगा, करंट। मान के चलिए कोई व्यक्ति अगर मान के चलिए तार उर को जोड़ रहा बोर्ड में लगा रहा है, उसको करंट लगता है, तो क्या ये छूते रहता है? नहीं, वो हटा लेता, तुरंत इससे झटका मार देता। इसी को कहते हैं दोस्तों प्रतिवर्ती क्रिया। एक ऐसी क्रिया दोस्तों जिसमें मस्तिष्क का कोई भी निर्भर नहीं होता है, ये, ये अपने तुरंत एकदम टहल हटा लेता। और एक होता है टहलने वाला क्रिया। टहलने वाला क्रिया दोस्तों एक, एक प्रकार का ऐसा क्रिया है जिसमें दोस्तों मान के चलिए आपके सामने वाला व्यक्ति मजबूत है और वो दोस्तों आपको एक चप्पर यानी कि एक लप्पर मार देता है, ठीक है, एक लप्पर मारता है तो क्या आप उसको तुरंत से एक लप्पर मारते हैं? नहीं, पहले आपका दिमाग जो मस्तिष्क होता है ब्रेन, ठीक है, ये क्या करता है, ये पहले सोचता है, यानी कि इसको एक आपका जो है क्या करता है, इसको बताता है कि क्या जो आ, जो सामने वाला आदमी है ये मेरे, मेरा से कमजोर है कि ताकतवर है। अगर सो ये मस्तिष्क रिप्लाई देगा कि ये आपका से कमजोर है तो आप इसे एक चाट मारते हैं, लेकिन ये जब ये बोलता है कि आपके वाला जो है मजबूत है, ये इसको मत मारो, तो आप नहीं मारते, यानी कि ये टहल जाता है, ये टहला देता है काम को, ठीक है। लेकिन प्रतिवर्ती क्रिया में ऐसा नहीं होता है, ये झटसन झट होता है, ठीक है। चलिए तो देखिए यहाँ पर लिखता है कि प्रतिवर्ती क्रिया मेरज्जु द्वारा नियंत्रित होता है, हमें, ठीक है, इसे हम अपनी सोच द्वारा नियंत्रित नहीं कर सकते हैं, जैसे कि हम आपको बताएं, जबकि टहलने की क्रिया मस्तिष्क द्वारा नियंत्रित होता है, हम इसे सोच के द्वारा जो नियंत्रित कर सकते हैं। ऐसा उदाहरण दे दिए दोस्तों, ये तो समझने का प्रयास ही नहीं है, मैं जो समझा दिया उसे भी आप लिख के आ जाएं दोस्तों, दो में दो नंबर मिल जाएगा, ठीक है। अब कहता है परितंत्र क्या है और इसका प्रमुख घटक के नाम का नाम तथा उदाहरण है, ठीक है। देखिए तो वातावरण में दोस्तों उपस्थित अनेक जीव जंतु तथा पेड़ पौधे या अजैविक घटकों के जुड़ाव को परितंत्र कहते हैं। और इसके दो घटक होते हैं दोस्तों, एक आपका जैविक है और एक आपका अजैविक है। जैसे दोस्तों मनुष्य हो गया, पेड़ हो गया, पौधे, नदी, तालाब इत्यादि, ये क्या है, ये परितंत्र के मुख्य घटक है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं हम लोग आठ नंबर की ओर, ठीक है। तो आठ नंबर का था दोस्तों कि सेक्शंस भी, सेक्शंस में भी क्या मतलब कि आठ से चौदह तक का जो प्रश्न पूछेगा, टोटल प्रश्न दोस्तों सात गो है, ठीक है। इसमें से पांच गो का सही जवाब देना। पंद्रह नंबर को सेक्शंस भी में क्या कहता, प्रकाश में वायु, प्रकाश वायु से ढेर अपवर्तनांक की कांच की प्लेट में प्रवेश करता तो कांच में प्रकाश के प्रकाश की जो चाल है दोस्तों ये कितनी है, निर्वात में प्रकाश की चाल जो है दोस्तों ये तीन गुना दस का पावर दस का दस, तीन गुना दस का पावर क्या होता है, आठ मीटर पर सेकेंड होता है, ठीक है, प्रकाश में चाल निर्बाध में, ठीक है। चलिए तो इसको हम लोग बना लेते हैं कैसे। देखिए अपवर्तनांक दोस्तों यानी कि जो एन है आपका दिया गया है, कितना दिया है, वन पॉइंट फाइव दिया गया है। कांच की प्लेट में प्रकाश की चाल आपको निकालना है, यानी कि भी आपको निकालना है। निर्वात में प्रकाश की चाल दिया गया, यानी कि सी आपको दिया गया, तीन गुना दस का पावर आठ मीटर पर सेकेंड दिया गया। तो कांच का अपवर्तनांक बराबर होता है दोस्तों निर्वात में प्रकाश की चाल बटा में कांच के प्रकाश की चाल। तो निर्वात में प्रकाश की चाल कितना है, तीन गुना दस का पावर आठ मीटर पर सेकेंड, ठीक है। और कांच में प्रकाश की चाल क्या है, कांच में प्रकाश की चाल दोस्तों हमको निकालना है और अपवर्तनांक दोस्तों 1.5 दे दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों क्या हो जाएगा, 1.5 बराबर में तीन गुना दस का पावर आठ मीटर पर सेकंड बट्टे में दोस्तों कांच में प्रकाश की चाल। तो कांच में प्रकाश की चाल कीजिएगा तो क्या हो जाएगा, जब कांच में प्रकाश की चाल कीजिएगा तो ये आपका हो जाएगा दोस्तों, देखिए जैसे कि दोस्तों हम लोग भी बराबर क्या लिख सकते हैं, ये आपका ऊपर है, ठीक है, यानी कि आपका देखिए भी बराबर क्या हो जाएगा वन पॉइंट फाइव, ठीक है, वन पॉइंट फाइव बटे में दोस्तों तीन का पावर हो जाएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा सर जी, ये तो गलत हो गया सर जी, देखिए यहाँ दोस्तों ये आपका क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कीजिए इसको, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों वन पॉइंट फाइव भी और तीन गुना दस का पावर दस का पावर आठ, ठीक है। तो भी बराबर क्या हो, तीन गुना दस का पावर आठ बट्टे में वन पॉइंट फाइव। अब इसको काट लगाइए, ठीक है, आपकी कैसे कटेगा, तो दोस्तों इसको डेढ़ को तीन से काटेगा दो बार में कट जाएगा, यानी कि दो गुना दस का पावर आठ मीटर पर सेकेंड आएगा कहाँ, कांच में, ठीक है। तो कांच में प्रकाश की चाल कितना आएगा, दो पॉइंट दो गुना दस का पावर आठ मीटर पर सेकेंड, यानी कि इस प्रकार से राइट आंसर हो गया, ठीक है। चलिए नौ नंबर दोस्तों क्या कहता है, कहता है कि निकट दृष्टि दोष क्या है, इसके निवारण के लिए किस प्रकार के लेंस का उपयोग किया जाता है आपको बताना, ठीक है। चलिए इसको हम लोग देखते हैं। तो निकट दृष्टि दोष दोस्तों ऐसा दृष्टि दोष है जिसमें निकट की वस्तुएं दोस्तों साफ साफ दिखाई पड़ती है, परंतु दूर के जो वस्तुएं दोस्तों ये साफ साफ नहीं दिखाई पड़ती है। इसके लिए निवारण के लिए अवतल लेंस का उपयोग किया जाता है। और दोस्तों आप दो दृष्टि दोष को भी ध्यान में रखिएगा, ठीक है। दो दृष्टि दोष दोस्तों निकट का उल्टा होता है। निकट में दोस्तों जो निकट दृष्टि दोष में एक ऐसा दृष्टि दोष है जिसमें निकट की वस्तुएं साफ साफ दिखाई पड़ता है, परंतु दूर की वस्तुएं नहीं दिखाई पड़ता। और इसके लिए दोस्तों हम लोग अवतल लेंस का उपयोग करते हैं। और यही अगर दूर पूछे तो दूर में दोस्तों ऐसा होता है जो दूर के वस्तुएं साफ साफ दिखाई पड़ता है, निकल निकट के वस्तुएं नहीं दिखाई पड़ता, इसको इसका विवरण के लिए उत्तल लेंस का उपयोग किया जाता है, ठीक है, दूर के लिए, ठीक है। चलिए अब दस नंबर क्या कहता है, दस नंबर कहता है दोस्तों ऊष्माक्षेपी तथा ऊष्माशोषी अभिक्रिया में क्या अंतर है आपको बताना, ठीक है। तो ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया जिस रासायनिक अभिक्रिया में उत्पादक के साथ ऊष्मा भी निकलता है ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहलाती है, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, ठीक है, ऊष्माशोषी ऊष्माशोषी अभिक्रिया। तो जिस रासायनिक अभिक्रिया में दोस्तों ऊष्मा ऊर्जा का अवशोषण होता है वह ऊष्माशोषी अभिक्रिया कहलाता है। यानी कि ऐसा अभिक्रिया जिसमें ऊर्जा का ऊर्जा निकलता है, ऊर्जा जब निकलता है ऊष्मा निकलता है, उसी को हम लोग ऊष्माक्षेपी कहते हैं। और एक ऐसी रासायनिक अभिक्रिया है जिसमें ऊष्मा का शोषण होता है उसको हम लोग ऊष्मा शोषी अभिक्रिया कहते हैं, ठीक है। तो ये समझिए। चलिए ग्यारह नंबर की हम लोग बढ़ते हैं, ठीक है। तो ग्यारह नंबर कहता है दोस्तों कि समजातीय श्रेणी क्या है, उदाहरण के साथ समझाइए, ठीक है। देखिए समजातीय श्रेणी यौगिक की एक ऐसी श्रेणी को कहते हैं जिनके जिनको एक सामान्य सूत्र द्वारा निरूपित किया जा सके, ठीक है।
ऐसा समान सूत्रों में केवल केवल ठीक है, प्राय केवल एक ही प्रचल जैसे कि पैरामीटर होता है। उदाहरण के लिए दोस्तों अल्केन एवं समजातीय श्रेणी है जिसमें मीथेन, एथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन आदि यौगिक आते हैं। इसका सब सामान्य सूत्र होता है दोस्तों C N H two N plus two होता है, ठीक है, क्योंकि ये किसका है सामान्य सूत्र, ये आपका अल्केन का है। एल्केन दोस्तों इस प्रकार से लिख सकते हैं, ठीक है, एल्केन, ठीक है। तो एल्केन का समान सूत्र मीथेन में भी आता है, प्रोपेन भी। कहने का मतलब दोस्तों जो कार्बन है ये कार्बन के दुगने से दो अधिक होगा कौन, हाइड्रोजन होगा, ठीक है, हाइड्रोजन दो अधिक होगा कार्बन के दुगने से, ठीक है। तो इस प्रकार से समजातीय श्रेणी हो गया। बारह नंबर क्या कहता है, बारह नंबर कहता है दोस्तों कि न्यूलैंड के अष्टक सिद्धांत की क्या सीमाएं हैं आपको बताना। तो चलिए इसको हम लोग देख लेते हैं। तो न्यूलैंड के अष्टक के जो सिद्धांत है दोस्तों, सिद्धांत की निम्न सीमा है। पहला, अष्टक का सिद्धांत केवल कैल्शियम तक ही लागू होता है क्योंकि कैल्शियम के बाद प्रत्येक आठवें तत्व का गुणधर्म पहले तत्व से नहीं होता, नहीं मिलता, ठीक है। ये क्या होता है, न्यू न्यूलैंड्स के अष्टक का सिद्धांत है, ये आपका था, ठीक है। चलिए दूसरा, न्यूलैंड की कल्पना की थी कि प्रकृति में, ठीक है, केवल छप्पन तत्व विद्यमान है और भविष्य में कोई अन्य तत्व नहीं मिलेंगे, लेकिन बाद में कई नए तत्व पाए पाए गए, ठीक है, जैसे कि दोस्तों जिसके गुणधर्म अष्टक सिद्धांत से मेल नहीं रखते हैं, ठीक है। तीसरा, अपनी सारणी में तत्वों को समंजित करने के लिए न्यूलैंड्स ने दो तत्वों का एक साथ रखा रख दिया था और कुछ असमान तत्वों को, ठीक है, एक स्थान में रखना रख दिया था, जैसे कि दोस्तों कोबाल्ट तथा निकेल एक साथ में थे, इन्हें एक साथ उसी स्तंभ में रखा गया जिसमें फ्लोरीन, क्लोरीन एवं ब्रोमीन रखा गया, ठीक है। चाहे इनके गुणधर्म दोस्तों, चाहे इनके गुणधर्म उन तत्वों से भिन्न है, आयन के कोबाल्ट और निकेल से दूर रखा गया, जबकि उनके गुणधर्म में समानता होती थी। इसको दोस्तों, इसको पढ़ना जरूरी है दोस्तों, ये पढ़ेंगे तभी आपको समझ में आएगा, ठीक है, इसको पढ़ लीजिएगा, ठीक है। चौथा, न्यूलैंड्स अष्टक सिद्धांत केवल हल्के तत्वों के ही ठीक में ठीक से लागू हो पाया, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट चौदह नंबर तेरह नंबर की ओर हम लोग बढ़ते हैं, ठीक है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट दोस्तों तेरह नंबर का था कि स्वपोषी पोषण तथा विषमपोषी पोषण में अंतर स्पष्ट कीजिए, ठीक है। चलिए हम लोग देखते हैं स्वपोषी पोषण और विषमपोषी पोषण होता क्या, ठीक है। तो स्वपोषी पोषण जो पौधे या जीव अपना भोजन स्वयं बनाते हैं उसे स्वपोषी पोषण कहते हैं। उदाहरण के लिए दोस्तों जो हरे जो पौधे हैं, ये हरे पौधे क्या करता है, अपना भोजन स्वयं बनाता है, ठीक है, हरे पौधे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट दोस्तों विषमपोषी पोषण, तो वे जीव जो अपने भोजन के लिए पूर्ण या दोस्तों आंशिक रूप से किसी दूसरे पर आश्रित होता है विषमपोषी पोषण या परपोषी पोषण कहलाते हैं, ठीक है। जो खुद भोजन बनाता है उसको परपोषी कहते हैं, स्वयंपोषी कहते हैं, ठीक है। जो दूसरे पर आश्रित होगा उसको हम लोग विषमपोषी कहते हैं। चौदह नंबर का प्रश्न दोस्तों कि लैंगिक एवं अलैंगिक जनन में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो चलिए इसको हम लोग देखते हैं कि क्या होता है अलैंगिक और लैंगिक, ठीक है। चलिए देखिए लैंगिक एवं अलैंगिक जनन निम्न में अंतर है कि क्या क्या अंतर है। तो चलिए यहाँ पर हम लोग लिखता है कि लैंगिक जनन में दोस्तों इस प्रकार इस क्रिया में नर और मादा दोनों की आवश्यकता होती है लैंगिक जनन में, लेकिन अलैंगिक में दोस्तों इस क्रिया में नर और मादा दोनों में के दोनों की आवश्यकता नहीं होती, किसी एक की आवश्यकता होती है, ठीक है। चलिए इस प्रकार का जनन उच्च श्रेणी में श्रेणी के जीवों में होता है लैंगिक जनन में, और यह निम्न श्रेणी निम्न श्रेणी के जीवों में होता है लैंगिक जनन में, ठीक है। लैंगिक में दोस्तों लैंगिक जनन निषेचन क्रिया के बाद जीव बनाना आरंभ होता है, लेकिन दोस्तों अलैंगिक जीव में दोस्तों निषेचन क्रिया नहीं होता है, ठीक है। चार नंबर पॉइंट है कि इस जनन द्वारा उत्पन्न संतान में, ठीक है, क्या होता है, नए गुण विकसित होता है। और इस और नेक्स्ट दोस्तों अलैंगिक में इस जनन द्वारा, ठीक है, उत्पन्न उत्पन्न संतानों में नए गुण जो है नहीं आता है, जैसे दोस्तों आप अनुवांशिकता जानते होंगे, ठीक है, वंशानुगत लक्षण, ठीक है। तो इस प्रकार से दोस्तों आपका यहाँ पर जो आपका जो प्रश्न है ये चौदह तक आपका समाप्त हुआ, और ये दोस्तों सेक्शन बी तक ही आज के इस वीडियो में हम लोग सीमित रखे हैं प्रश्न को। तो जो सेक्शन सी है दोस्तों मैं इसलिए आपको प्रश्न नहीं करा रहा हूँ दोस्तों, इसमें जो मुख्य प्रश्न है दोस्तों एक आपका डायनोमा हो गया, ठीक है, डायनोमा हो गया दोस्तों, एक आपका विद्युत मोटर हो गया, एक आपका दोस्तों ओम का नियम हो गया, ठीक है। ये तीनों में से दोस्तों आप एक को करके जाइएगा, इसमें से पांच नंबर आपको पक्का होगा। नहीं दोस्तों आपको आपसे नहीं होता मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं दोस्तों आपके लिए हाजिर हूँ और मैं आपके लिए वीडियो लेकर आता हूँ, ठीक है। एक आपका दोस्तों संतुलित करने वाला ये आपको जो प्रोपेनॉल, ये सब का दोस्तों यहाँ पर आपको आणविक सूत्र और संरचना आना चाहिए, जिसके कारण दोस्तों आप अच्छी तरह से पांच नंबर स्कोर प्राप्त कर सकते हैं। ब्लीचिंग पाउडर, रासायनिक सूत्र, ये सबका पता होना चाहिए दोस्तों। इसमें आपको पांच नंबर में टेंशन नहीं है दोस्तों, आप वीडियो जो आपका आने वाला है अब, ठीक है, पांच नंबर से संबंधित वीडियो आने वाला है, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल नोटिफिकेशन कॉल पे सेट कर लीजिए दोस्तों। मिलेंगे हम इसी तरह नए वीडियो।